रहा।
नहीं तकेगा नया नया लड़का भी।
हम्म,
अभी तकने की उम्र नहीं है इसकी।
ओह, चलो ठीक।
करेक्ट सर सबसे पहले आपका नाम।
जी मेरा नाम है सोमेश अग्रवाल।
सोमेश जी क्या किरदार है आपका इस FILM में GANGA में?
एक बहुत ही महत्वाकांक्षी गांव का आदमी है जो नेता बनना चाहता है। जी।
हाँ सर आपका क्या किरदार है इसमें बात करें?
ये चौबे जी करके एक करेक्टर हैं जो अधेड़ उम्र के हैं और राजनीति में वो अपनी एक जगह तलाश रहे हैं बाय हुक एंड क्रुक, चाहे वो कैसे भी करके वो उस कुर्सी तक पहुँचे, पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। उसके लिए वो अपने से सीनियर नेता, जो अनुभवी नेता हैं या जो पदवी में कुर्सी में बड़े हैं, उनको उनकी चमचागिरी करने में भी पीछे नहीं हटते हैं। वो गांव वालों के भी आ, हाँ में हाँ मिलाते रहते हैं और पर अपना काम निकालते रहते हैं। वो इस तरीके का करेक्टर है चौबे जी।
सर ये चौबे जी जो है बिल्कुल अलग गेटअप है चोटी वोटी का क्या है ये?
आ, ये मैंने और डायरेक्टर साहब ने ये डिसाइड किया कि बेसिकली वो अंदर से शैतान, चौबे जी वैसे तो ब्राह्मण का एक ब्राह्मण के प्रतीक हैं और एक ब्राह्मण को टीका भी लगा हुआ है, चोटी भी है उसकी। ऐसा एहसास होता है बाहर से देखने से ऐसा एहसास होता है कि वो आ, बहुत ही पूजा पाठ से ताल्लुक़ रखते हैं, पर वैसा वो अंदर से है नहीं। वो अंदर से वो है नहीं।
करप्ट है मतलब अंदर से।
अंदर उसकी जितना वो बाहर पंडित नुमा दिखता है उतना ही वो अंदर से शैतान है। वो वो धूर्त है। अपनी का अपने काम को निकलवाने के लिए वो किसी हद तक के जा सकता है, किसी हद तक के नीचे गिर सकता है। ये उसका अंदर का करेक्टर है जो बाहर उसको नजर नहीं आता। तो बाहर का गेटअप हमने इसीलिए कोशिश किया है कि वो पंडित का रूप नजर आए और साधु के पीछे जो शैतान छिपा हुआ है वो लोगों को नजर आए।
Thank you
ये कुछ।
अ, जी मेरा नाम विक्रांत आनंद है।
विक्रांत GANGA में आपका क्या किरदार है?
अ, GANGA में मैं एक सोशल वर्कर का कैरेक्टर प्ले कर रहा हूँ इसमें और काफ़ी पॉजिटिव रोल है। और जैसे GANGA जो इस FILM की हीरोइन है उसका नाम भी है और जो मकसद जो है एक सोशल मैसेज जो जा रहा है हमारे GANGA नदी के ऊपर से और उसके ऊपर मैं सोशल वर्कर हूँ जो उस चीज़ को मैं उस चीज़ को लेके खड़ा हूँ उस मुद्दे को लेके खड़ा हूँ कि हमें GANGA नदी को स्वच्छ रखना है एक एक अच्छी नदी रखना है, जाकि हम लोग उस, उस नदी को अपनी माँ मानते हैं। तो हम चाहते हैं कि अपनी माँ को स्वच्छ रखें और अच्छे से हम उसकी देखभाल करें।
FILM के आर्टिस्ट GANGA की अगर बात करें उसको कितना साफ सुथरा करने की कोशिश कर
जी <laughs> GANGA की <laughs> नहीं नहीं वो काफ़ी जिसमें जैसे वो नाम GANGA है वो पूरी FILM में पवित्र है और काफ़ी पॉजिटिव रोल कर रही है, काफ़ी अच्छा रोल है उसका, काफ़ी कर मेन जो है देखा जाए तो फीमेल ओरिएंटल सब्जेक्ट है और जो हीरोइन है उसका नाम GANGA है और वो बहुत काफ़ी पॉजिटिव रोल प्ले कर रही है और मैं हीरो हूँ तो पॉजिटिव के साथ मैं भी पॉजिटिव हूँ। <laughs>
और इसकी स्टोरी अगर आपसे बात की जाए क्या एक दो लाइन में बताना चाहेंगे?
जी। जी, जैसे मैंने आपको बताया कि सोशल वर्क, सोशल सब्जेक्ट पे FILM बनी गई है।
लाइफ में उतार चढ़ाव आते हैं, कुछ इसमें अवधेश जी भी हैं, अवधेश मिश्रा जी भी हैं, और भी हैं, चौबे साहब हैं।
जी जी जी। नहीं नहीं वो तो अब है तो देखिए FILM है, पूरा मसाला है उसमें, ड्रामा है, कॉमेडी, एक्शन और पूरा आ, म, मसाले के साथ ये दर्शकों को ये FILM देखने को मिलेगी और काफ़ी लोग इस FILM को पसंद करेंगे। और बिल्कुल डिफरेंट सब्जेक्ट है, डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। और जब मैंने पढ़ा, मुझे लक्ष्मीकांत जी जो FILM के डायरेक्टर हैं, उन्होंने मुझे बताया सब्जेक्ट और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो फीमेल ओरिएंटल था, लेकिन मुझे लगा कि हाँ प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है और इस प्रोजेक्ट का हिस्सा अगर मैं बनूंगा तो काफ़ी अच्छा होगा।
इससे पहले कितनी फिल्में देखी?
आ, मेरी 20 अप्रैल को रिलीज़ हो रही हमार लव स्टोरी, जो मोजर बेर पहली बार कॉर्पोरेट कंपनी जो इस FILM को लेके आ रहा है, जो ऑल इंडिया एक साथ रिलीज़ हो रही है, जिसमें राजश्री वाले इसको मध्य प्रदेश में भी रिलीज़ कर रहे हैं। और उसके बाद मेरी FILM एक रिलीज़ पर है विजय तिलक, और उस FILM को मैं कर रहा हूँ। ये मेरी तीसरी FILM है GANGA की LAAJ.
आपके साथ में हीरोइन कौन है बात?
आ, मेरे साथ में आ, मेरी आ, हम लोगों ने साथ में डेब्यू किया था हमारा लव स्टोरी से, जो 20 अप्रैल को रिलीज़ हो रही है। जैसे मैंने आपको बताया, मेरी कॉर्पोरेट का मोजर बेर जो FILM रिलीज़ कर रही है और उसमें वो मेरे साथ डेब्यू की है, सुरभि शुक्ला उनका नाम है, और ये हम लोग सेकेंड FILM हम लोग साथ में कर रहे हैं।